अस्सलाम वालेकुम। Cross Cultural Psychology में हम एप्लीकेशन यानी इतलाक़ की बात कर रहे थे कि जितनी थेरीज़, जितनी ऑब्जर्वेशंस और जितनी साइंटिफिक फाइंडिंग्स हैं रिसर्च की Cross Cultural Psychology के हवाले से कि इंसानों का जो बिहेवियर दूसरे कल्चर के हिसाब से या उनका कल्चर उनके बिहेवियर को किस तरह असरअंदाज होता है, इस सारे बड़े फील्ड में हम बहुत से टॉपिक्स हमने किए। अब हम ये देख रहे थे कि इसकी एप्लीकेशन क्या है। हमने मेंटल इलनेस भी और wellbeing, happiness, positive psychology, इसके ऊपर क्रॉस कल्चरल स्टडीज़ पढ़ ली हैं। आज उसको समराइज़ करते हुए मैं आपको ये बताऊंगी कि एक एरिया जिसमें हम कल्चर्स को कंपेयर करते हैं वो है वेलबींग, यानी खुशहाल होना, हर हाल में ठीक होना और हर एतबार से ठीक होना, being well in all aspect. अब इसकी जो स्टडी की गई है उसमें बहुत सी बातों की एहतियात के बारे में जिक्र हो रहा है। मसलन ये कह देना कि कुछ सोसाइटीज़ की वेल बीइंग कम है या ज़्यादा है, तो किस इंडिकेटर से हम देख रहे हैं और जिस तरीके से हम उसको असेस कर रहे हैं, उनसे सवाल पूछ के, ऑब्ज़र्व करके, कोई वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स देख के, कोई उस मुल्क के अपने सर्वेज देख के, या वहाँ के बिहेवियर को किसी तरीके की रेटिंग करके, या कुछ और तरीका है जिससे हमने ये डिटरमिन किया कि कुछ मुल्क या कुछ कल्चर जो है वो वेलबींग में दूसरे कल्चर से फ़र्क है। और हमारे लिए वो तब दिलचस्प है अगर हम ये देखें कि ये जो वेलबींग का फ़र्क है इसमें कल्चर का क्या रोल है। तो ये एक इतना आसान सवाल नहीं है, ये स्टडी इतनी सिंपल नहीं है। तो इसको देखते हैं कि इस पर क्या क्या कुछ काम हुआ हुआ है। ये जो ऑथर्स हैं इन्होंने 2018 में ये एक अहम आर्टिकल जो है वो कल्चर एंड साइकोलॉजी जो कि एक बुक है, उसमें एक उन्होंने अपना उनका चैप्टर है which talks about के सब्जेक्टिव वेलबींग, यानी वो वेलबींग जिसका एक इंसान, एक फ़र्द खुद असेस करता है कि वो कितना खुश है, वो कैसा, कितना बेहतर खुश और खुशहाल महसूस करता है। तो ये उसकी सब्जेक्टिव है, उसकी इनफरादी ज़ाती है जो उसके एहसासात हैं अपनी वेलबींग के बारे में। इसके ऊपर उन्होंने समराइज़ किया अपने इस चैप्टर में। कल्चर अक्रॉस द करिकुलम जो बुक है इसमें कल्चर और साइकोलॉजी का चैप्टर है। इसमें वो कहते हैं कि कुछ यूनिवर्सल्स हैं, यानी वेलबींग किस तरह से, किन फैक्टर्स की वजह से होती है, उसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो यूनिवर्सल हैं, तमाम कल्चर्स और तमाम सोसाइटीज़ में पाई जाती हैं, लेकिन बहुत सारे डिफरेंसेस भी हैं।
और ये डिफरेंसेस जो हैं इसलिए नहीं है कि लोग उस कल्चर में हैं, बल्कि उस कल्चर के हालात की वजह से हैं, और उस कल्चर के अंदर भी लोगों की वेलबींग एक दूसरे से फ़र्क होती है। एक अहम जो यूनिवर्सल है वो ये है कि तमाम तकरीबन वेलबींग का वास्ता जो है वो आपकी मटीरियल लाइफ से ज़रूर होता है। कुछ कल्चर्स जो पावर्टी में बहुत बिलो पावर्टी लाइन है, उनके वेलबींग का इंडिकेटर जो है वो ज़रा कमज़ोर होते हैं, ख़ास तौर पे अगर आप उनकी वेलबींग को सेटिस्फेक्शन विद लाइफ के हिसाब से मेजर करें। जब आप कहें कि आप कितने खुश हैं तो कोई कह सकता है कि जी बस ठीक है, लेकिन जब आप उसे पूछें ज़िंदगी से कितने मुतमईन हैं तो उसको तमाम कमी, तमाम मसाइल, तमाम ज़िंदगी के अंदर जो जैसे जॉब है, एम्प्लॉयमेंट है, पैसा है, कंफर्ट है, सोसाइटी की क्वालिटी ऑफ लाइफ है, वो सब याद आ जाता है। तो उस वक़्त वो कुछ और जवाब देते हैं जो कि खाली खुशी पूछने से मुख्तलिफ होता है। तो एक बात यह है कि ये किस तरह पूछा जा रहा है। कुछ कल्चर्स में लोग खुश हैं, लेकिन जब आप ज़िंदगी की सेटिस्फेक्शन पूछते हैं तो उसके अंदर ये तमाम मसाइल या फैक्टर्स आ जाते हैं। मनी डज मैटर, हम ये कहते रहे हैं कि हैप्पीनेस का डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है, लेकिन अगर मनी को लाइफ सेटिस्फेक्शन के हिसाब से देखा जाए वेलबींग को, तो फिर उसमें बहुत ज़्यादा पुअर जो है उनकी ज़िंदगी से जो इत्मीनान है वो कम होगा। एक ये उन्होंने कहा है कि ये जिस तरह पूछा जा रहा है वो भी अहम है, और बहुत से डिफरेंसेस जो हैं ये आपको इसलिए आर्टिकल की रेफरेंस दिया है कि this is going to be a review in your assignment and you will read and summarize this article के क्या क्या डिफरेंसेस हैं और क्या चीज़ें हैं जो यूनिवर्सल हैं। इस लेक्चर के एंड में मैं उनको आपके लिए ब्रीफ पेश भी करूँगी। ये एक और आर्टिकल है जो जर्नल ऑफ हैप्पीनेस स्टडीज़ में आया है, जिसमें उसने चाइनीज़ एंड जर्मन स्टूडेंट्स का कंपैरिजन किया और तीन चीज़ों पे किया। अच्छा, ये जो तीनों चीज़ें हैं, life satisfaction, happiness and social support, इसको आमतौर पे स्केल में मेजर किया जाता है। अब सोशल सपोर्ट का एक स्केल है, I often have people who can hug me, मुझे गले लगा सकते हैं। लाइफ सेटिस्फेक्शन का है, मेरे हिसाब से मेरी ज़िंदगी मेरी आइडियल ज़िंदगी के करीब तरीन है। हैप्पीनेस का कि मैं अक्सर बिला वजह भी खुश होता हूँ, या मुझे कोई बहुत वजह नहीं है कि मैं नाखुश हूँ। अच्छा, जब ये सारे आइटम्स जर्मन और चाइनीज़ को पेश किए तो फॉर एग्ज़ाम्पल चाइनीज़ ने कहा कि हमारे नज़दीक सोशल सपोर्ट का मतलब ये है कि आप किसी को पैसे की ज़रूरत है तो देंगे, सहारे की ज़रूरत है तो देंगे, खाना चाहिए तो देंगे, उसकी उसकी बात सुन के उसको प्रैक्टिकल हेल्प देंगे। हग करना हमारे कल्चर में सोशल सपोर्ट नहीं है, इट इज़ जस्ट क्लोजनेस, और हम लोग बहुत फिज़िकल टच को बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं देते।
सोशल सपोर्ट के तौर पे। अब ये बिल्कुल मुख्तलिफ था। Can I borrow money from you is one type of social support, can I give you a hug is another kind. तो Germans understood that, but Chinese understood something different from social support. अब इससे वेलबींग का जो पूरी मेजरमेंट है उसमें बहुत से सवाल पैदा हो जाते हैं कि जो सवाल पूछे जा रहे हैं उनका मतलब दोनों जगहों पे सोशल सपोर्ट ही समझा जा रहा है, लाइफ सेटिस्फेक्शन और हैप्पीनेस ही समझा जा रहा है। तो ये इन्होंने बहुत अच्छी तरह इस आर्टिकल में समराइज़ किया है। इसकी फाइंडिंग्स भी आपको असाइनमेंट में आएंगी। Study of well being जो across cultures है उसमें कुछ एहतियातें हैं, तो इन्होंने क्वालिटेटिव किया, यानी लोगों से पूछा कि जो स्केल दिए थे उस पर आपका एक स्कोर आया है, तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि जर्मन ज़्यादा खुश हैं चाइनीज़ से, लेकिन जब मतलब पूछा तो कुछ जुमलों का मतलब ही चाइनीज़ के लिए कुछ और ही था। तो इन सारी एहतियातों के साथ क्रॉस कल्चरल रिसर्च की जाती है। अभी हम सिर्फ वेलबींग के एरिया में इसको डिस्कस करें क्योंकि इसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रॉस कल्चरल नताइज निकाले जा रहे हैं। ये एक और बुक है, the Palgrave Handbook of Positive Education. इसमें भी चार फंडामेंटल डिस्टिंक्शन जो है इन्होंने वेलबींग के कॉन्सेप्ट्स के मामले में वाज़े किए हैं कि जो वेलबींग के कॉन्सेप्ट हैं उनके अंदर चार डिस्टिंक्शन है, जिनमें आखिरी है कॉन्टेक्स्ट, यानी किस सियाक व सबाक में उसको देखा जा रहा है और उसकी फंक्शनैलिटी क्या है, उसकी अहमियत क्या है। तो ये जो है four dimensions are very important to remember कि ये चार हैं जिनके ऊपर एक्चुअली वेलबींग की स्टडी को देखा गया है cultures के बीच। ये बुक है Cross Cultural Psychology जिसको हम अक्सर रेफ़र करते रहते हैं। इसमें एक और चैप्टर है wellbeing across cultures, issues of measurement and the interpretation of data. That is also very important reading. तो जब इसके ऊपर असाइनमेंट आएगी, study of wellbeing across cultures, what are the issues of measurement, what are the issues of uh, interpretation of data, what are the four dimensions, and what are the key universals and what are some of the differences. तो ये कुछ मेन थी जिनको मैंने रेफरेंसेस आपको प्रोवाइड किए हैं। They are must reading. सारे लोग खुश रहना चाहते हैं अपने अपने तरीके से, वो तरीका फ़र्क हो सकता है, खुशी का मतलब भी फ़र्क हो सकता है। सो ये याद रखना ज़रूरी है कि खुशी एक गोल है, वेलबींग इंसानों का एक अहम मकसद है, लेकिन उसको इंश्योर करने और यकीनी बनाने के लिए अपने अपने तरीके से लोग उसके ऊपर अमल करते हैं और उसको यकीनी बनाते हैं। खुश रहना चाहते हैं, ये एक इंसानी गोल है, लेकिन इसको कोई कैसे हासिल करता है ये एक बहुत अहम बात है। तो ये याद रखना चाहिए कि जो ऐसे कल्चर हैं जो इंडिविजुअलिस्टिक हैं, वो फ़र्द की खुशी, ज़ाती खुशी को काफ़ी समझते हैं, जबकि जो कलेक्टिविस्ट या इंटरडिपेंडेंट कल्चर्स हैं उनके लिए वेलबींग नामुकम्मल है। मसलन अगर मैं मेरा सब कुछ ठीक चल रहा है, मेरी प्रोफेशनल भी, पर्सनल भी, हेल्थ भी, लेकिन मेरी खुशी नामुकम्मल होगी, मेरी वेलबींग पे एक साया सा होगा, एक वरी होगी, क्योंकि मेरे से जुड़े हुए रिश्ते जो हैं, मेरे इर्द गिर्द का जो माहौल है, मेरे जो मोहल्ले के लोग हैं, वो सब भी मेरा कंसर्न है। तो जो कलेक्टिविस्ट कल्चर होते हैं ना, इज्तिमाई कल्चर, उनमें खुशी को हासिल करने का तरीका और उसके मुकम्मल होने का एहसास, वो फ़र्क होता है। तीन इसमें अहम नताइज हैं, फाइंडिंग्स हैं। पहले ये कहा गया है कि जो इज्तिमाई और इनफरादी कल्चर हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, तो जो कलेक्टिविस्ट कल्चर हैं वो कम खुश हैं इंडिविजुअलिस्टिक के। अब इसमें एक एतराज़ ये उठाया जाता है कि इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर अक्सर वेस्टर्न है, Caucasian, Anglo Saxon, North American, European. अब इस कल्चर में जब लाइफ सेटिस्फेक्शन या हैप्पीनेस की बातें पूछी जाती हैं तो उनको ये जवाब देते हुए अपने अंदाज में जवाब देते हैं और उन स्केल्स पे उनका स्कोर ज़्यादा आता है। ये स्केल वहाँ बने नहीं है। हमने देख लिया कि रिसर्च ये बताती है कि चाइनीज़ उस जुमले को खुशी का मतलब ही नहीं समझते कि ये खुशी पूछी जा रही है। वो कहते हैं नहीं, इसको खुशी कहते हैं, इसको सोशल सपोर्ट कहते हैं। नो, हम तो नहीं कहते इसको। सो, ये एक बड़ा एतराज़ है। इसकी वजह से बज़ाहिर जो लगता है कि वो ज़्यादा वेलबींग है उनकी, ऐसा नहीं है। साइकोलॉजिकल जो एट्रीब्यूट्स हैं सेल्फ के, सेल्फ इस्टीम हो गया, सेल्फ कंसिस्टेंसी हो गई, ज़ात से जुड़े हुए जो आपके अपने ट्रेट्स हैं, वेस्टर्न कल्चर में वो खुशी के लिए ज़्यादा अहमियत रखते हैं, जबकि कलेक्टिविस्ट कल्चर्स में ऐसा नहीं है। उसमें अपनी ज़ाती ट्रेट्स जो हैं उसके अलावा ब्रॉडर जो कॉन्टेक्स्ट है, जो ब्रॉडर सोसाइटी है, उसकी चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा अहमियत रखती है। ये रिसर्च बताती है। फिर सेल्फ जजमेंट ऑफ हैप्पीनेस जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो है वो एंकर्ड है, यानी अटकी हुई है मुख्तलिफ़ चीज़ों पे। क्या क्यूज़ आप दे रहे हैं और क्या एक्सपीरियंस है अक्रॉस कल्चर्स। तो ये की फाइंडिंग्स हैं। आगे चलें तो एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात जिस पे ख़त्म करने की ज़रूरत है कि ये बहुत अहम एरिया स्टडी करने का। क्यों? इसलिए कि जब आप देखते हैं कि सोसाइटी की कैसी वेलबींग है, कम है या ज़्यादा है, फिर आप उस सोसाइटी की वेलबींग को बेहतर करने के लिए इकदामात करते हैं, इंटरवेंशंस प्लान करते हैं। अगर आपको पता ही नहीं है कि उनकी वेलबींग किस तरह बेहतर हो सकती है और जो वो बता रहे हैं वेलबींग उसकी मेजरमेंट में क्या बात नहीं समझ आ रही, तो फिर आप इलाज कैसे ढूंढेंगे जब आपको असल में वो प्रॉब्लम ही समझ नहीं आया। इसलिए।
इसकी स्टडी ज़रूरी है, लेकिन ये बहुत उलझी भी है, पेचीदा है, कॉम्प्लेक्स है, काफ़ी सारे यूनिवर्सल्स हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो कॉमन है। लेकिन विलियम टॉफ जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर में एसोसिएट प्रोफेसर हैं, वो ये कहते हैं कि हमें इसकी स्टडी में एक बात की एहतियात करनी चाहिए, ये नहीं है कि कलेक्टिविस्ट कल्चर जैसे कोरिया, जापान, चाइना, सिंगापुर की वो बात करते हैं कि वो अनहैप्पी हैं। बात सिर्फ ये है कि हम उनके स्कोर को लाइफ सेटिस्फेक्शन पे देख रहे होते हैं। हैप्पीएस्ट कंट्रीज़ में कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ भी हैं, लेकिन उसके बाद सिंगापुर बड़ी जल्दी आ जाता है, भूटान बड़ी जल्दी आ जाता है। So we'll be continuing with this later.